दोस्तों नवस्कार मैं जगरनाद गौतम देश रोजाना यूटीव मंच पर आपका स्वागत है दोस्तों हरियाना में लोग सवाचुनावों के बाद विधान सवाचुनावों की तैयारियां सुरू हो गई है हलचल बहुत तेज है सबनेता जो संभावित उम्मीदवार है हरियाना की नव्य विधान सवाचीटों पर वो सब तैयारियों में जुट गए है लेकिन वो तैयारियां कितनी पूरी हैं कितनी अधूरी हैं इसी मुद्दे पर आज हम बात करने वाले हैं और जो हम पहली बार आज जो बात करेंगे आज सिर्फ हम लोगसवा संसदिये छेत फरीदाबाद में पढ़ने वाले दो जिलों फरीदाबाद और पलवल की नौ सवा नौ विधान सवा चुनावां में कांग्रेस की नईया कैसे पार लगेगी इस पर चर्चा करेंगे दोस्तों आप जानते हैं कि जब 2019 में विधान सवा चुनाव हुए थे और लोगसवा चुनाव हुए थे तो भाजपा ने कांग्रेस की बड़ी दुरगती की थे और उन दोनों चुनावों में जो भाजपा के उमीदवार जीते थे वो बहुत ही जादा भारी मतों से जीते थे लेकिन बेशक इस बार हरियानाव की दस लोगसवा सीटों में से पांच भाजपा ने जीत लियें लेकिन दोस्तों पलवल फरिदावाज जिले की नौ संस्दी अज्ञों विधान सवा सीटों पर कांगरेस आजबी बहुत बुरे दूर से गुजर रही है आप कहेंगे कि भी इस बार तो कांगरेस के अच्छा प्रदर्शन किया है दोस्तों वो जहां किया है वो वहां किया है जिन पांच लोग सवा छेत्रों में कांग्रेश जीती है वहां अच्छा प्रदर्शन रहा है लेकिन सवाल तो ये पैदा होता है कि फरीदावाद और पल्वल जिले की नोविधान सवा छेत्रों में कांग्रेस की इस बार भी मट्टी पलीत हुई है और वो कैसे हुई है मैं आपको बताता हूँ मैंने मोटे तोर पे 2019 के चुनाबों की तो बात कर दी यदि मैं उनके भी डिटेल दूँगा तो बहुत लंबी वीडियो हो जाएगी इसलिए मैं इस बार जो इन नौविधान सवाशीटों पर कांग्रेस को मत प्राप्थ हुए है उनकी चर्चा करूँगा और जितना अंतर रहा है तो मैं जवाब चाहूँगा कि कांग्रेस वालो कांग्रेस के नेताओ या कांग्रेस का छंथन जवाब दे कि जव कांग्रेस हाई कमान इस बार जो नारा लगा रहा है इस बार सत्तर पार तो उसमें फरीदाबाद और पलवल जिले का क्या योगदान रहने वाला है कांग्रेस इन नौव इधान सवाज सीटों पर कैसे जीतेगी जबकि यहां पर मैक्सिमम सीटों पर भाजपाने कांग्रेस को बुरी तरह हराया है अब मैं यह जमाखाच वैसे नहीं कर रहा हूँ अब मैं आपको आंक्रे बताता हूँ कि कहां किस छेत्र में इन नौव इधान सवाज सीटों में कांग्रेस कहां कहां कितने बोटों से पिछड़ी जमकी महोल इस बार बहुत बदला हुआ था और हालात यह थे कि इस बार चुनाव मैं जो भी पिछली बार से बोटों में बढ़ोतरी हुई वो पुरदेश की जनता ये इन नौव इधान सवाचेत्रों की जनता की बदलत हुई जनता का मूड बाज़पा के खिलाप था इसलिए पिछली बार 2019 के चुनावों से इस बार कुछ बोटें कांगरेश को ज़्यादा मिली लेकिन आज भी जितना अंतर है वो किसी हत्तर शर्म ना कहा जा सकता है और ये नहीं कहा जा सकता कि ऐसे हालातों में कांगरेश 90 विधानसवा सीटों में 70 से पार ले जाएगी जब 9 विधानसवा सीटों के हालात ये हैं तो मैं इन विधानसवाओं के बारे मैं बताना चाहता हूँ कि दोस्तों बदले हुए माहौल के बावजूद NIT फरीदावाद विधानसवाद छेत्र जहां से पिछली बार कांग्रेस के नीरत शर्मा विजय हुवे थे जीते थे लेकिन इस बार NIT विधानसवाद छेत्र पर कृष्ण पाल गूजर को लोगसवाद चुनावों में एक लाक आथ हजार पांसो बोट पड़े यानि नीरत शर्मा जो कांग्रेस के विधायक है NIT विधानसवाद छेत्र से वहाँ पर कांग्रेस को मात्र 66,810 बोट पड़े अब लगा लें कि यह कितना बड़ा अंतर है और यदि नीरत शर्मा को यहां से टिकट मिलता है तो वो कैसे इतने बड़े गैप को पूरा करें दोस्तों फरिदाबाद जिले की या लोग्सवाद छेत्र की प्रमुक सीट है यहां पर कृसिन पाल गुजर इसी छेत्र के रहने वाले हैं 28 सेक्टर में रहते हैं और फरिदाबाद विधान सबाद छेत्र में यह चेत्र पड़ता है तो फरीदाबाद सीट पर लोगसवा चुनावों में 86,853 बोट भाजपा को मिले यानि कृष्णपाल गुजर को मिले और कांग्रेश को मात्र 50,960 मिले अब कांग्रेश के नेता बताएं प्रदेश अध्यक्ष बताएं और सभी बड़े अधिकारी या संभावित उम्मीदवार बताएं कि फरीदाबाद में जो ये अंतर रहा है कि 86,853 बाजपा को और कांग्रेश को 50,960 तो ये गैप कांग्रेश कैसे पूरा करेगी जो इतनी पिछड़ गई है भरिदाबाद सीट पर इसके लिए कांग्रेश क्या करने जा रही है इसके लिए क्या कदम उठाए जा रहे है इसके बाद हम फिर आगे बढ़ते हैं तिगाउं विधान सवाचेतर यहां तो कांग्रेश की और भी ज़्यादा बुरी हालत दिख हूं मैं भाजपाक उम्मीदवार को एक लाख चब्वीस अजार बोट मिले जबकि कांग्रेश को 46,677 बोट मिले यह विचिंता का विशह है इतना बड़ा गैप होना फर्क होना भाजपार कांग्रेश के उम्मीदवारों के बीच या विधान सवाचेतर में आगे प्रतला हा प्रतला जबूर एक ऐसी सीट है प्रतला विधान सवाचेतर वैसे तो यह पलवल जिले में पढ़ता है प्रतला तो यहां पर पर भाजपा की उम्मीदवार को 66,850 बोट मिले जबकि कांग्रेश को यहां पर 74,95 बोट मिले यानि यहां इस सीट पर प्रतला सीट पर कांग्रेश जैसे तैसे अपनी इज्जत बचाने में काम्याव रही और ये भी कहा जा सकता है कि पिछली बार यहां से नेनपाल रावत आजाद उमीदवार के रूप में जीते थे लेकिन इस बार कांग्रेश ने यहां पर इस सीट पर निश्चित रूप से बढ़त प्र सोचनी हैं यहां पर बाजपा को 90,941 वोट मिले और कांग्रेश को मात्र 45,166 वोट मिले कांग्रेश की समर्थक कांग्रेश की समर्थक मतलब जंता कांग्रेश को चाहने वाली जंता और कांग्रेश का हाई कमान किसी को भी टिकट देने से पहले ये जरूर सोचे कि भई इतने कम बोट बल्लागड में कांग्रेस को क्यों मिले और जो कांग्रेस के टिकट पर पहले चुनाव लड़े थे और अब जो लड़ने जा रहे हैं वो क्या कर रहे थे, क्या सो रहे थे यदि वो जन्ता के बीच जाते या जन्ता के बीच उनकी अच्छी छबी होती या उन्होंने बहुत बहतर प्रियास किये होते तो बल्लागड में इतना फरक न होता कि भाजपा को 90,941 कांग्रेस को मातर 45,160 बोट मिले फिर आजाते हैं बढ़कल दोस्तो बढ़कल भी हरियाना की प्रिशिद विधानसवा छेत रहे है हालां कि ये कुछ समय पहले ही बनी है पहले ही एनाइटी विधानसवा का ही हिस्सा होते थी तो बढ़कल में भी कांग्रेस कोई बहतर जादा बहतर सफलता हासिल नहीं कर सकी यहां पर भी भाजपार कांग्रेस के बीच में बहुत ज़्यादा अंतर रहा और इसमें सोचने वाली बात यह है कि कांग्रेस से जो बढ़कल छेतर में रहने वाले सेनिक कलोनी में रहने वाले महिंद परताब सिंग जो कांग्रेस के उम्मीदवार थे जो उनका यह गड़ रहा है और पिछली बार उनका बेटा खुद यहां से विजय परताब सिंग चुनाव लड़ा था और मात्र धाई हजार बोतों से चुनाव हारा था सीमत खाजी के सामने लेकिन लोगसवा चुनाव में अपने ही छेत्र में कांग्रेस ही यहां पर कांग्रेस को मिले भाजपा को मिले 98629 बोत और बरकल में कांग्रेस को मिले 64355 यानि कि 33,000 से ज़्यादा कांतर आ गया फरक पड़ गया भाजपा ने ज़्यादा बोत लिये जबकि पिछले विधान सवा चुनाव में विजे परताब को कांग्रेस उमीदवार के रूप में यहां से मात्र धाई हजार बोतों से जीतने से रह गए तो यह 35,000 का जो गयप आया जहांके में परताब जी खुद रहने वाले है विजे परताब खुद रहने वाला है उनका बेटा है जो पिछली बार थाई जार मात्र बोतों से हारा था तो इस बार 35,000 से ज़्यादा का जो गयप हुआ है अंतर आया है ये कांग्रेश के हित में नहीं लगता कांग्रेश के सत्तर पार के नारे से मेल नहीं खाता और कांग्रेश के लिए ये शरम की बात कही जा सकती है दोश्तो बढ़कल से आगे अब हम पलवल की बात करते हैं पलवल विदान सवाचेत्र दोश्टों आप जानते हैं कि पलवल से करन सिंग दलाल लोक सवा का चुनाव लड़ना चाहते थे प्रवल दावेदार थे और वो वर्थों से तयारी भी कर रहे थे वो बात अलग है कि हाई कमान ने अंत में पलवल के टिक्त ना दे कर महनपरताब जी को दे दी और जैसे तैसे करन दलाल महनपरताब जी की हक में परचार करने के लिए या मदद करने के लिए तयार हुए चाहे हाई कमान के दवाब में क्योंकि आगे उन्हें मेले का भी चुनाव लड़ना है लेकिन दोश्टो जो करन सिंग दलाल लोग सबा चुनाब लड़ने जा रहे थे पलवल में ही कांगरेस की लुटिया डूबी बुरी तरीके से आप देखें कि पलवल में कांगरेस को 94,809 वोट मिले और उनके अपोजिट बाजपा को कांगरेस को 79,805 वोट मिले मैं और छेत्रों की बात उतनी नहीं करूँगा लेकिन चुकि करन सिंग दलाल एक बड़ा नाम है कांगरेस में विधायक रहे हैं कही बार मंतरी रहे हैं और लोग सवाक के उम्मीदवार भी बनने जा रहे थे उनके छेत्र में भी कांगरेस का इतने हजार वोटों से पिछड़ना कहां 94,809 और कहां कांगरेस के 69,855 वोट तो दोस्तों आप समझ सकते हैं कि कांगरेस इस छेत्र में क्या चुनोती और विधान सवा चुनाव में भाजपार को चुनोती दे पाएगी आगे बढ़ते हैं होडल होडल दोस्तों पिरदेश कांगरेस सद्धर चौदरी उधैवान का ग्रह नगर है वो वहीं पर रहते हैं वहीं से मिरख्याल में 4-5 बार एमेले बने हैं लेकिन यहां गनीमत ये रही कि कांगरेस यहां पर अपनी इज्जित बचाने में काम्याव रही कांगरेस और भाजपा के बोटों में कोई बहुत ज्यादा अंतर तो नहीं रहा लेकिन करीब 6-7 बोटों से हूडल में कांगरेस भाजपा से आगे रही भाजपा उमीदवार को 61,798 बोट मिले जबकि कांगरेस को इस विधान सवाचेत्र पर 62,364 बोट मिले यानि प्रदेश अध्यक्ष किसी तरह यहां इस सीट पर भाजपा उमीदवार को पचाड़ने में काम्याव रहे इस से आगे जो आखरी और नौमी सीट है हतीन दोस्तों यह एक से एक ऐसी सीट है जहां पर कांगरेस ने मजबूती से अपना जंडा गार दिया यानि कांगरेस की नाक यदी उची की नव विधान सवाचेत्रों में तो वो मात्र हतीन विधान सवाचेत्र रहा जहां भार्जपा उम्मीदवार को इस विधान सवाचेत्र में 52,892 बोट मिले और जब की कांगरेस ने यहां पर लाख 4,600 मत प्राप्त की हैं तो दोस्तों कहने का ताथ पर यह यह है कि जब कांगरेस इस बार 10 सालों के बाद सप्ता में लौटने के सपने देख रही है तो हर एक-एक विधान सवाचेत्र पर ध्यान देना होगा एक-एक विधान सवाचेत्र को जीतने के लिए खून पसीना बहाना होगा लेकिन मात तीन-चार महीने का समय बचा है और आपने देखा कि इन नौफ विधान सवाचेत्र पर कांगरेस बाजपा से अच्छे माहौल में भी बहुत मतों से पीचे रह गई है यदि वास्तम में कांगरेस हाई कमान सत्तर पार के नारे को कामियाब करना चाहता है तो फरीदाबाद पलवल दिले कि ये नौफ सीटें जो लोक्षवाद छेतर में पढ़ती हैं इन पर भी पसीना बहाना होगा और ऐसी नीतियां बनानी होंगी ऐसे उम्मीदवारों को टिकर देना होगा जो तन, मन, धन से मेहनत करके जनता को शाथ लेके जनता का विश्वास जीत कर इन विधान सवाओं में ज्यादा से ज्यादा उम्मीदवारों को उम्मीदवार जीश सके तो दोश्तो कथनी और करनी में बहुत अंतर होता है भाशन देने में और जमीनी हकीकत में बहुत अंतर होता है तो जो कांग्रेस के नेता स्वाव देख रहे हैं चाय पलवल पूरे हरियाना के हाई कमान या फरिदवाद पलवल लोक्षवा छेतर की नौ विधान सवा सीटें इन पर कांग्रेस हाई कमान को बहुत मेहनत करनी होगी और मेहनती उम्मीदवारों को जमीन से जुड़े उम्म जो इन विधान सभावों में कांग्रेस को जीत दिला सकें ऐसे उम्मीदवारों को ही टिकट देना होगा तभी कांग्रेस की नईया पार लग सकती है दोस्तों ये था हमारा आज का मुद्दा की फरिदाबाद और पलवल जिले यानि लोक्षवा छेतर की नौ सीटों पर का हालात हैं और वो कैसे जीतेगी जो वो हरियाना में इस बार सत्ता में आने का ख़ाव देख रही है तो दोस्तों देखते रहे देश रोजाना मिलते हैं कल नए मुद्दे पर बाचीत करेंगे जै हिन जै भारत जै सविधान नमस्कार बढ़ाइगों स्थी जिए बेलाइगों